तो अगर आप न्यूज़ फॉलो कर रहे हो तो आप देख रहे हो कि gaganyaan डिले पे डिले होते जा रहा है। लास्ट ईयर ISRO कह रहा था कि 2022 में करेगा, इस साल ISRO कह रहा है कि 2023 में करेगा। ये सिलसिला चलता रहेगा, पर इस टाइम पे ऐसा सोच आता है कि क्या काम बचा है ISRO की तरफ। तो gareeb scientist में सबका स्वागत है। आज हम जानेंगे वो आठ इंपॉर्टेंट चीजें जो ISRO को कंप्लीट करनी है Astronauts को अपने रॉकेट पे डालने से पहले। सबसे पहले original plan बता देता हूँ। मैं ये ओरिजिनल इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये प्लान में शायद चेंज आने वाला है और फिर वो पूरा शेड्यूल मैस हो जाएगा, उसके बारे में एंड में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ISRO प्लान कर रहा है कि वो तीन मिशन करेगा as of G one, G two और जी थ्री। जी वन और जी टू अनक्रूड होंगे, मतलब उसमें कोई इंसान नहीं होगा, वो सब सिस्टम्स वगैरह चेक करेगा रॉकेट के। जी थ्री जो है वो क्रूड होगा, उसके अंदर हमारे Vyomanauts या Astronauts होंगे। अब करंट टाइमलाइन देखें तो करंट प्लान है ISRO का कि 2022 एंड में, यानी इस साल सेकेंड हाफ वो जी वन करे, 2023 अर्ली में जी टू करे और 2023 कभी तो एंड में या सेकेंड हाफ में जी थ्री करेंगे। करंट प्लान। तो अभी शो स्टॉपर्स क्या है? सबसे पहले आता है I D R S S, मतलब Indian data relay satellite system. अब देखो, जब हमारे Vyomanauts स्पेस में होंगे तो इंपॉर्टेंट है कि उनके साथ 100% टाइम हम कम्युनिकेशन मेंटेन रखें, क्योंकि अगर उन्हें कोई प्रॉब्लम आए या उनकी कोई नीड हो तो हम कम्युनिकेट कर सके। अब ग्राउंड स्टेशन हमेशा कॉन्टेक्ट में तो होंगे नहीं, क्योंकि धरती का मोस्ट पार्ट तो ओशन है, तो इसलिए ISRO लॉन्च करने वाला है दो सैटेलाइट जो ऑर्बिट में होंगी और gaganyaan से डेटा लेंगे और रिले करेंगे ग्राउंड को, ताकि हम हमेशा मेंटेन रख सके कम्युनिकेशन। तो ISRO Gaganyaan के लिए काफी सारे ground station plus I D R S S system इस्तेमाल करेगी। ये कॉमन है, नासा का भी टीटर सिस्टम करके है जो वो रिले करने को इस्तेमाल करते हैं। अब इस सैटेलाइट के साथ दो प्रॉब्लम्स है। सबसे पहला तो लास्ट ईयर ISRO ने बोला था कि फर्स्ट सैटेलाइट I D R S S का मार्च टू अप्रैल 2022 में रेडी होने का प्लानिंग है। अब देखो, जब ISRO कोई डेट कोट करता है ना तो वो हमेशा लेट होता है, मतलब वो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम नहीं है, वो ISRO स्टैंडर्ड टाइम है, वो कुछ महीने या कुछ साल पीछे होता है हमेशा। सेकंड प्रॉब्लम ये है कि I D R S S का launch G S L V mark two के ऊपर होना है, और आपको बताया लास्ट ईयर मार्क टू का फेलियर हुआ था, तो जब भी वो फिट टू फ्लाई होगा रॉकेट उसके हिसाब से ये लॉन्च होगा। और G S L V mark two बहुत बिजी होने वाला है, उसके ऊपर नाविक के सैटेलाइट जाने वाले हैं, I D R S S के लॉन्चेस है, प्लस, uh, नेक्स्ट निसार वगैरह है, तो वो काफी बिजी होने वाला है। तो इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि वो अनक्रूड को तो दूसरे कंट्रीज का इस्तेमाल कर सकते हैं या लीज ले सकते हैं या रेंट कर सकते हैं रिले सिस्टम, बट, uh, लग तो रहा है कि क्रूड मिशन के लिए जी थ्री के लिए I D R S S he requirement है, अगर नहीं करेंगे तो फिर वो कॉर्नर कटिंग हो जाएगी। अगला आता है launchpad modification. देखो, ये जो रॉकेट है जो Gaganyaan फ्लाई करेगा G S L V mark three का human rated version H R L V, वो एक ही launchpad से उड़ सकता है करंटली, जो है second launch pad. Second launch pad को मॉडिफाई करना पड़ेगा सेफ्टी के लिए क्रू के, अपने Astronauts के। जैसे सपोज अगर launchpad पे आग लगती है तो कोई मैकेनिज्म चाहिए जिससे तेजी से Astronauts और जो भी उनको हेल्प कर रहे हैं Astronauts को, वो सब तेजी से इवैक्यूएट कर पाए launchpad से। Plus in general fire proof करना होगा काफी सारी चीजों को, और आप देख सकते हो यहाँ पे इस डायग्राम में क्रू आर्म का भी एडिशन होना पड़ेगा। इसके हमने टेंडर्स देखे हाइड्रोलिक सिस्टम्स के वगैरह, तो इसका काम चालू है। अगला आता है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कंस्ट्रक्शंस। अब यहाँ में तीन कंस्ट्रक्शंस मेंशन करूँगा। और सबसे पहला आता है OMPF ये मेरे हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट construction होगा। OMPF यानी ऑर्बिटल मॉड्यूल प्रिपरेशन फैसिलिटी अब देखो जीएसएलवी मार्क थ्री के ऊपर ये पूरा gaganyaan का स्टैक जाएगा। उसमें क्या क्या है? सबसे पहले तो gaganyaan कैप्सूल है। gaganyaan कैप्सूल के अंदर हमारे व्योमानॉट्स होंगे। gaganyaan कैप्सूल को नीचे आप देखोगे अटैच्ड है सर्विस मॉड्यूल। सर्विस मॉड्यूल के अंदर इक्लेस सिस्टम यानी environment control life support system जो लाइफ सपोर्ट करेगा, ऑक्सीजन वगैरह मेंटेन करेगा, प्रेशर मेंटेन करेगा। प्लस सर्विस मॉड्यूल पे इंजन भी आप देखोगे ये मैनूवर करने में हेल्प करेगा ऑर्बिट में, प्लस ऑर्बिट इंसर्शन में भी। जब वापस आएगा तो वो कैप्सूल ही आएगा। और इस पूरे चीज के ऊपर service module plus Gaganyaan module के ऊपर एक श्राउड है जो है लॉन्च एस्केप सिस्टम। इसके बारे में आगे एक्सप्लेन करूँगा नेक्स्ट पॉइंट्स में। तो इस सब तीनों चीजों को असेंबल करने के लिए एक नया बिल्डिंग लगेगा, क्योंकि इन तीनों चीजों के अपने अपने टेस्टिंग वगैरह होंगे अलग अलग, अपने अपने स्टैक के टेस्टिंग और इंटीग्रेशन टेस्टिंग। तो इसके लिए ISRO नया बिल्डिंग बना रहा है। अब एक और नए रिसेंट स्लाइड में आप देख सकते हो इस बिल्डिंग का नया डिजाइन हमें दिखाई दे रहा है। और अगर मैं आपको सैटेलाइट इमेज दिखाऊं तो ये जो आप सैटेलाइट इमेज देख रहे हो वो है मार्च 2021 का। तो आप वो तीनों डिविजन्स वगैरह देख सकते हो, फुल फॉर्म में construction चल रहा है। मैंने सैटेलाइट इमेजेस ट्रेस किए पीछे जाके, तो करीब दिसंबर अक्टूबर 2019 से स्टार्ट हुए construction, और आपके स्क्रीन के ऊपर भी टाइम लैप्स है इस चीज का construction का, ये यूरोप के सेंटिनल सैटेलाइट से। तो देख के ऐसा लग रहा है कि काम बचा है। लेटेस्ट सैटेलाइट इमेज में उसके रूफ दिख रहा है, मतलब रूफ बन चुका है शायद, और कुछ महीनों का काम बचा है इसके ऊपर। उसके बाद आता है अगला construction, मोर लाइक रेनोवेशन, वो है gaganyaan कंट्रोल फैसिलिटी यानी जीसीएफ, शायद इसका नाम चेंज हो रहा है अभी। ये gaganyaan नेटवर्क को रियल टाइम मॉनिटर करेगा, क्रू हेल्थ वगैरह और सर्विस मॉड्यूल और बाकी सब मॉड्यूल्स कैसे काम कर रहे हैं, रिकवरी एंट्री सब मॉनिटर करेगा। अब इसके लिए नया बिल्डिंग नहीं है, ये ओल्ड मिशन कंट्रोल बिल्डिंग का रिनोवेशन करने वाला है। तो सैटेलाइट इमेज से ज्यादा पता नहीं चल रहा है क्योंकि अंदर सब काम है। और लास्ट construction, ये भी इंपॉर्टेंट है, आपको लगेगा ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पर वो है गगनयात्री निवास, यानी हमारे जो व्योमानॉट्स रहेंगे कहाँ। स्पेसिफिकली लॉन्च से कुछ हफ्ते पहले इन्हें सेपरेट करके क्वारंटीन और आइसोलेट करना होगा ताकि स्पेस में जाने के बाद सीखना पड़ेगा। तो उसके लिए एक नया फैसिलिटी बन रहा है, प्लस इस फैसिलिटी में वो सूटअप वगैरह भी करेंगे, पूरा अपना ऑर्गेनाइजेशन करेंगे निकलने से पहले रॉकेट के लिए, पर ये वो आराम से कर सकते हैं। इसके लिए तो क्रूड मिशन जब होगा तब ये लगेगा। इसके बाद आते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टेस्ट, यानी फोर्थ पॉइंट हुआ pad अबाउट टेस्ट टू यानी पैट टू। अगर आपको याद है तो जुलाई 2018 में ISRO ने एक टेस्ट किया था लॉन्च एस्केप सिस्टम का। तो ये क्या है, gaganyaan मॉड्यूल पे और सर्विस मॉड्यूल के ऊपर एक हैच या कवर है जो एक लॉन्च एस्केप सिस्टम है। सपोज launch pad पे आग लगती है तो ऊपर के मोटर्स फायर करके उसे दूर लेके जा सकते हैं कैप्सूल को, Astronauts को, और उन्हें सेफ रखेंगे। तो ये बहुत क्रिटिकल टेस्ट है कुछ फेलियर प्रिवेंट करने और हमारे Astronauts के जान बचाने के लिए। तो 2018 में ISRO ने एक ऑलरेडी टेस्ट कर चुका है। अब मुझे कोट मत करो यहाँ पर, एक स्ट्रीम था यूट्यूब स्ट्रीम जिसके ऊपर सैक डायरेक्टर ने कहा था कि उन्हें कुछ प्रॉब्लम्स आए थे उस टेस्ट के साथ, पर अभी वो स्ट्रीम प्राइवेट कर दिया गया, मतलब वो तुरंत ही प्राइवेट कर दिया गया था और मैंने रिकॉर्ड भी नहीं किया। बट एनीवेज अभी नेक्स्ट पैट अबाउट टेस्ट टू होने वाला है, पैट टू। इसके ऊपर जो इंप्रूव डिजाइन है इसका लॉन्च एस्केप सिस्टम का या जो एरोडायनेमिक डिज़ाइन है, वो टेस्ट होगा। कब होगा हमें नहीं पता। इसके बाद आता है एक और अबॉर्ट रिलेटेड ही फिफ्थ पॉइंट हमारा वो है इन फ़्लाइट अबॉर्ट अब देखो pad पे हुआ तो एस्केप कर लेगा, पर रॉकेट उड़ते वक्त हुआ तो क्या? आपने देखा ही होगा रिसेंटली स्पेस ने अपने क्रू ड्रैगन का इन फ़्लाइट अबॉर्ट टेस्ट किया था। यानी वो लोग रॉकेट उड़ा रहे थे, एक फेलियर सिमुलेट किया और फिर जो कैप्सूल है वो खुद को अलग करके दूर लेके गया और सेफली लैंड किया पैराशूट के साथ पानी में। तो सिमिलर ISRO करेगा, पर ISRO मेन रॉकेट नहीं इस्तेमाल करेगा। इनफैक्ट एक नया रॉकेट बना रहे हैं, जिसका नाम होगा टेस्ट व्हीकल प्रोजेक्ट यानी टीवीपी अब ये टेस्ट व्हीकल प्रोजेक्ट जो जीएसएलवी मार्क टू का एक साइड बूस्टर है, उससे एक रॉकेट बन रहा है। यही रॉकेट या यही प्लेटफॉर्म जो है एडमायर प्लेटफॉर्म बनेगा फ्यूचर में जाके इसके ऊपर रीयूजेबल लैंडिंग वगैरह टेस्ट करने वाला है ISRO. अब अगर आप ये स्लाइड में देखो तो इसमें लिखा है कि दो टेस्ट प्लान्ड है पहले अनक्रूड मिशन से पहले, यानी जीवन से पहले। अब मेरे को यहाँ एक्स प्रेस करना है मतलब डाउट क्योंकि अगर आप पेपर पढ़ते हो या मीडिया पढ़ते हो तो आपको एक कांस्टेंट थीम मिलेगा कि जो जीएसी है, यानी Gaganyaan advisory community advisory committee वो प्रेशर कर रही है कि जीवन अनक्रूड मिशन जो है वो सब ज़्यादा से ज़्यादा पहले हो। उनका टारगेट है इंडिपेंडेंस डे से पहले 2022 ताकि वो अमृत महोत्सव जो भी है 75 इयर्स उससे सिंक करे। तो ये जो कमिटमेंट है वो फॉलो होगा कि नहीं हमें नहीं पता। देखते हैं काफ़ी इंटरेस्टिंग साल है 2022 तो ISRO ऐसे दो टेस्ट प्लान सिक्स पॉइंट आता है हमारा इंटीग्रेटेड एयर ड्रॉप टेस्ट यानी आईआईडीटी यहाँ पे हमारा चिनुक HELIKOPTER हमारे जो कैप्सूल को है वो ऊपर लेके जाएगा और फिर उसे ड्रॉप करेगा। फिर वो पैराशूट वगैरह सब वैलिडेट होंगे, जो एरोडायनेमिक परफॉर्मेंस है वो वैलिडेट होगा और वो पूरा जो सीक्वेंस है डिसेलरेशन का वो वैलिडेट होगा। तो ऐसे सात टेस्ट प्लान्ड है। एक टेस्ट ओल्ड मॉडल के ऊपर बहुत पहले हो चुका है और हमें पता है रिसेंटली चेयरमैन के लेटर से कि आईआईडीटी टेस्ट शुरू हो चुके हैं, पर कितने हो चुके हैं हमें नहीं पता। तो वो पब्लिक में इन्फॉर्मेशन नहीं है एज ऑफ़ now उसके बाद आता है एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यानी human rating of GSLV mark three तो gaganyaan जो रॉकेट इस्तेमाल कर रहा है वो GSLV mark three human rated version उसे वो एचआरएलवी कहते हैं ह्यूमन रेटेड लॉन्च व्हीकल तो इसके ऊपर काफ़ी सारे चेंजेस है होपफुली इसके ऊपर फ्यूचर में डेडिकेटेड वीडियो बनाऊँ कि आ, कुछ सॉलिड्स का प्रेशर चेंज हुआ है और कुछ एडिशनल रिडंडेंट सिस्टम्स लाए ताकि रॉकेट ज़्यादा सेल्फ अवेयर हो कब फेलियर पॉइंट होगा कब फेलियर हो रहा है ताकि वो आ, जो एस्केप सिस्टम है वो फायर करे वगैरह वगैरह। ये टेस्ट होगा अनक्रूड मिशन पे जी वन जी टू पे ही होने आइडियली होना चाहिए। तो ये तो है। और एट्थ पॉइंट आता है जो मैंने कहा Change in plan हम एक रिसेंट रिसेंट नहीं पिछले साल इंटरव्यू हुआ था तब पता चला कि ISRO शायद अपना ये G one G two G three plan change कर रहा है और कहा कि चांसेस है कि दो से ज़्यादा अनक्रूड मिशन होंगे, यानी G one G two G three और even may be G four uncrewed हो और जी फाइव क्रूड हो। अगर ऐसा होता है तो हमें जो क्रूड मिशन हमारा मेन मिशन है वो तो लेट 2026 या 2028 में दिखेगा, जो बुरी बात नहीं है, ठीक है? क्योंकि देखो, अगर सैटेलाइट ब्लास्ट होता है, रॉकेट ब्लास्ट होता है, हम रिप्लेस कर सकते हैं पैसों से, पर अगर हमारे इंसान को कुछ होता है ना तो हम रिप्लेस नहीं कर पाएँगे। प्लस जो एक फीलिंग चली जाएगी ना स्पेस प्रोग्राम के बारे में पूरे देश में, वो बहुत गंदी होगी। तो इंपॉर्टेंट है कि ISRO को जितना कॉन्फिडेंस चाहिए उतना वो टेस्ट करे। ये सिमिलर है चाइना से। चाइना ने भी चार अनक्रूड मिशन किए पहले और बाद में फिफ्थ वाला क्रूड किया। इनफैक्ट ISRO शायद फ़र्स्ट मिशन में इक्लेस सिस्टम ही ना डाले। इक्लेस सिस्टम मतलब environment control life support system तो उसके बिना खाली फ्लाई करेंगे ऑक्सीजन वगैरह नहीं होगा फ़र्स्ट मिशन पे। अगर वैसा होता है तो ये भी सिमिलर है, चाइना वालों ने भी वैसे ही किया था। पर चाइना का देखो मोस्टली रशियन माल था जो भी है। हम जो है वो मोस्ट ऑफ़ द चीज़ें इंडिजिनस करने ट्राई कर रहे हैं आप, जितना हो सके। Anyways most of the space programs ऐसे ही डिले हो चुके हैं जो भी क्रूड रिलेटेड है ह्यूमन रिलेटेड है, क्योंकि बहुत सेंसिटिव हो जाता है टॉपिक जब आप इंसानों को डालने की प्लान करते हो। जब आप जान, आप लिटरली जान के साथ खेल रहे हो राइट और साइंटिस्ट वगैरह बहुत सेंसिटिव हो जाता है ऐसी चीज़ों पे। तो डिलेज एक्सपेक्ट करो आप, और भी ज़्यादा डिलेज एक्सपेक्ट करो। मेरे हिसाब से ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स प्लस ही लग रहा है मेरे को कि हमें Astronauts Vyomanauts दिखेंगे ऊपर जाते हुए। ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स के बाद बेस्ट केस देखते हैं। हो सके तो Buy me a Coffee पे मेंबर बन जाओ या बुक ले लो, या मुझे यूट्यूब मेंबरशिप पे ज्वाइन बटन दबा के मेंबर बन सकते हो सपोर्ट करने के लिए चैनल को। ज्ञान की गरीबी सबसे बड़ी। जय हिंद, जय Bharat. Special thanks to Kartikeya Dewal Woodlai Chaitanya Jayam Sharma, Rohit Suvarna, Narayan Prasad, Sumit Randale Himanshu Shankar, Siddharth Krishnan, Sachin Yadav, Khushboo Mehta, Akash Patil, anonymous, Tanmay Deshpande, Vikram Verma, Abhishek Srivastava, Nishant Kumar, Prince Bansal, Pritam, Rajat Deshpande, Vishal Barot, Tarun Mahajan, Shashank Kothari, Shriharsha Mahapatra, Pallav Ranade, Gautam Sai Surya, Mohammad Shahjan, research explorer, hydrating और क्रिस नायर।